तो काफ़ी पेन हो रहा है, अभी देखती हूँ उसको ना थोड़ी सी। हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइस अभी व्लॉग में आगे बढ़ने से पहले ना मैं, मैं आपके साथ ना अपने कुछ फेवरेट थिंग्स शेयर करने वाली हूँ। तो मेरा जो स्किन केयर है ना वो बहुत सिंपल सा रहता है, तो उसी से रिलेटेड ना मैं आपके साथ चीज़ें शेयर कर रही हूँ। और ये चीज़ें ना मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, अभी भी मैंने वही चीज़ें यूज़ की हुई हैं और आप मेरे फेस पर ग्लो देख सकते हैं, इतना अच्छा ग्लो आता है ना। तो आज मैं जिस प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाली हूँ वो है ये Mamaearth का बीट रूट हाइड्राफुल मॉइस्चराइजर। ये जो है ना इतना अमेजिंग प्रोडक्ट है ना, लाइट वेट है और जो इसका टेक्सचर है ना वो जेल बेस्ड है। तो जब आप इसे अपनी स्किन पर अप्लाई करते हैं तो आपकी स्किन पर एक अलग सा ही ग्लो आ जाता है, जो कि मेरी स्किन पर आप देख रहे होंगे ना इस टाइम आ रहा है, मैंने यही यूज किया हुआ है। तो ये जो है ना आता है बीट रूट और हाइलुरोनिक एसिड की गुडनेस के साथ। इसमें जो बीट रूट और हाइलुरोनिक एसिड पाया जाता है ना, बीट रूट आपकी स्किन को सपल बनाता है और उसको एक पिंक ग्लो प्रोवाइड कराता है। साथ ही साथ हाइलुरोनिक एसिड आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है, प्लम्प करता है, सॉफ्ट बनाता है, सपल बनाता है। और जब आपकी स्किन हाइड्रेट रहेगी ना तो उसमें जो ग्लो है ना वो नेचुरल ही आएगा। तो ये जो है मॉइस्चराइजर मुझे बहुत पसंद आया। इसके साथ मैं यूज करती हूँ Mamaearth का बीटरूट वाला फेस वॉश, जो कि अमेजिंग है। वो भी आपको जो है ना एक पिंक ग्लो प्रोवाइड कराता है और एवरीडे यूज के लिए जो है ना वो अच्छा है। तो आप जो है ना इन दोनों प्रोडक्ट को कंबाइंड यूज करेंगे तो एक अच्छा इफेक्ट, एक अच्छा रिजल्ट जो है ना आपको मिलेगा। अब बात कर लेते हैं Mamaearth के प्रोडक्ट के बारे में। तो आप सभी जानते हैं कि Mamaearth के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं ना वो मेड सेफ सर्टिफाइड होते हैं, क्रुएल्टी फ्री होते हैं और डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड होते हैं, एवरी स्किन टाइप के लिए सुटेबल होते हैं। And as you all know कि Mamaearth के जितने भी प्रोडक्ट हैं ना वो Amazon, Nykaa, Flipkart and Purplle dot com पर अवेलेबल है। साथ ही साथ ये अब ये जो है ना आपके नियर बाई स्टोर पर भी मिलने लगे हैं। तो जब भी आपको कहीं Mamaearth का स्टोर दिखाई दे तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। साथ आप, आप अपना जो है फीडबैक Mamaearth के साथ जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि आपके फीडबैक पर ही वो अपने प्रोडक्ट को इन्हेंस करता है, जैसे कि उन्होंने अनियन हेयर शैम्पू को इन्हेंस किया था। Mamaearth का अगर आप कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना चाहते हैं तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट और जो उनकी ऐप है ना उस पर आपको मिलेगा 20% का ऑफ, अगर आप स्क्रीन पर दिया हुआ मेरा कूपन कोड यूज करेंगे। साथ ही साथ Mamaearth के जितने भी ये प्रोडक्ट है ना इन सब का लिंक मैं छोड़ दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां जाकर जरूर चेक कीजिए एंड अपना फीडबैक शेयर कीजिए।
एंड गाइज़ अभी हो चुका था दोपहर का टाइम, तो मैं नहाकर आ गई थी सीधा किचन में lunch बनाने के लिए। तो आज lunch में बनने वाला है कासी फल की सब्ज़ी, साथ ही मैं बनाऊंगी जो अरहर की दाल होती है ना वो। तो मैंने फ्रिज से सबसे पहले कासी फल निकाला, थोड़े से जो खीरे थे वो निकाले, क्योंकि अभी ठंडे हैं ना, मैं बाहर रख दूँगी तो थोड़े नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएंगे जब तक हम lunch करेंगे। तो अब मैंने जो है ना अरहर की जो दाल थी वो थोड़ी देर पहले भिगा कर छोड़ दी थी और दाल को अगर भिगा कर रख दो ना, आप आधा घंटा भी भिगो कर रख दोगे तो एक तो उसमें गैस कम लगती है बनने में, साथ ही अच्छे से जो है ना वो बॉईल हो जाती है। तो मैंने जो है दाल भिगा कर रखी थी। और आजकल जो है मैं क्या करती हूँ, जैसे दाल या चावल का जो भी पानी होता है ना धुलने के टाइम का, वो मैं इस तरह से एक बर्तन में इकट्ठा कर लेती हूँ और फिर इसको जो है ना मैं अपने प्लांट्स में डालती हूँ। तो ये जो दाल या चावल धुलने का पानी होता है ना, आपके प्लांट्स के लिए काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है प्लांट्स की। तो मैं ना सारे देखिए दाल मैंने दो से तीन बार धुली और सारा पानी मैंने इस पोट में जो है ना इकट्ठा कर लिया था। साथ ही साथ आ, मैंने जो है ना इसको बॉईल होने के लिए भी रख दिया था। दाल अरहर की बनाने वाली थी मैं, तो मैंने ना इसमें थोड़ी सी जो लाल मसूर की दाल होती है ना वो भी ऐड की थी। आ, उससे ऐड करने से कहते हैं कि जो अरहर की दाल जो है ना थोड़ी भारी होती है, तो वो उसका जो भारीपन है ना वो थोड़ा कम हो जाता है मसूर की दाल डालने से। तो बस यहाँ पर मैंने कुकर में दाल डाल दी है और थोड़ा सा पानी मैंने यहाँ पर इसमें डालकर अभी इसको गैस पर मैं रख दूँगी। उसके साथ ही साथ मैं चावलों को भी जो है ना यहाँ पर धुलकर भिगाने के लिए छोड़ दूँगी। तो मैंने चावलों को भी ना दो से तीन बार यहाँ पर धुला और जो भी पानी था ना वो मैं इसी बर्तन में इकट्ठा करती जा रही थी। और दो से तीन बार धुलने के बाद मैंने फिर चावल भिगाकर छोड़ दिए थे कि जब तक दाल वगैरह बनेगी ना तो चावल अच्छे से भीग जाएंगे। और अब जो ये पानी है इसको मैं डाल दूँगी अपने प्लांट्स में। और आ, मतलब एक तो इससे जो है पानी की भी बचत होती है और दूसरा ये जो पानी है ना वो आपके प्लांट्स के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। प्लांट में पानी डालकर आई तो तब तक जो है ना मेरी दाल पर बॉईल आ गया था। तो मैं ना ये स्पेशली अरहर की दाल जब भी बनाती हूँ ना तो उस पर से ये जो वाइट वाइट झाग से निकलते हैं ना इनको हटा देती हूँ, क्योंकि ये ना हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। और ये जो इस पर झाग आते हैं ना, ये पानी जो है ना दाल का गैस बनाता है। अरहर की दाल तो वैसे भी बहुत गैस बनाती है। तो मैं ना अरहर की दाल बनाते हुए हमेशा उसमें एक या दो लौंग ज़रूर डालती हूँ, इससे जो है ना उसमें उस वो ना गैस कम बनाती है। और मुझे तो मतलब स्पेशली जब भी मैं अरहर की दाल खाती थी ना मुझे हेडेक ज़रूर होता था। तो मैंने ना ये कहीं देखा था कि अगर लौंग डाल दो तो गैस कम बनाती है अरहर की दाल, तो मैं वही डालती हूँ। और फिर दाल को जो है ना मैंने ढक्कन लगाकर पकने के लिए छोड़ दिया था और तब तक मैं अपना जो कासी फल है ना उसको काट लूँगी। जो ये कासी फल था ना काफ़ी मतलब पका हुआ था और इसको छीलना ना बड़ा भारी काम था। ऐसा लग रहा था कि कहीं जो चाकू है ना वो हाथ में ना लग जाए।
यह जो मैंने ये कासी फल काटा था, अब मैं इसको जो है ना तड़का लगा दूँगी। तो मैंने यहाँ पर एक साबुत मिर्च डाली है, थोड़ा सा जो है मेथी दाना और प्याज डाली है। और पैन ना थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया था तो जो मेथी थी ना वो थोड़ी सी जल गई है। और फिर मैंने इसमें डाला है कटा हुआ कासी फल, साथ ही यहाँ पर बस हल्दी और जो कश्मीरी मिर्च है ना वो डालूँगी। और कुछ मैं यहाँ पर मतलब इसमें नहीं डालती हूँ, ये सिंपल ही काफ़ी टेस्टी होता है। थोड़ा सा पानी डाला, थोड़ा सा नमक और इसको अभी ढककर जो है ना मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी। साथ ही मैं यहाँ पर क्योंकि दाल भी जो है ना बॉईल हो चुकी थी दो विसल में ही, तो प्याज मैंने कासी फल और दाल के लिए एक साथ ही कट कर ली थी। अभी दाल के लिए मैं यहाँ पर जो है टमाटर को कद्दूकस कर रही हूँ। और बस यहाँ पर कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है गैस पर। जब तक वो गर्म होगी तब तक मुझे ना आज धनिया पाउडर बनाना था, क्योंकि धनिया पाउडर बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। तो इसको जो है ना मैं अभी खोल कर धूप में रख दूँगी तो शाम तक जो है ना ये अच्छे से सूख जाएगा, क्योंकि आज धूप बहुत तेज़ हो रही थी तो मैंने उसको धूप में रख दिया है। और अब यहाँ पर बस मैं दाल में जो है ना दाल के लिए तड़का रेडी करने लगी थी। तो दाल का तड़का देखिए रेडी हो चुका है। दाल भी अच्छे से बॉईल हो गई थी, उसको मैं डाल दूँगी कढ़ाई में। और अभी जो है ना दाल मुझे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी तो मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। जो कासी फल है वो भी बन रहा है। अभी कासी फल में ना मुझे दो चीज़ें और ऐड करनी है। एक तो मुझे जो है ना अमचूर ऐड करना है, ये तो मैंने कर दिया। और थोड़ी देर बाद ना मैं इसमें गुड़ ऐड करूँगी। तो बस फिर जो है हमारा कासी फल बनकर रेडी हो जाएगा। साथ ही साथ दाल भी अच्छे से पक गई थी, चावल भी मैंने बनने के लिए रख दिए थे। तो ये सब चीज़ें तो बन ही रही थी। अब जो है ना मैं फटाफट से यहाँ पर रोटी का आटा लगा लूँगी और फिर जो है ना मैं रोटी बनाऊँगी। और इस तरह से जो है ना मेरा जो लंच है वो रेडी हो जाएगा। तो लंच की थाली मैं अभी आपको दिखाती हूँ, हिमांशु के लिए लगाई थी। तो ये थी हमारे आज की लंच थाली, दाल, कासी फल, रोटी, चावल और खीरा। और फिर जो है ना अभी मैं डुग्गू को लेकर आ गई थी स्कूल से, आ चुका था वो। तो वहाँ यहाँ पर जो है ना मैं डुग्गू के लिए जो है खीरे कट कर रही हूँ और उसको हैंड वॉश वगैरह करने के लिए मैंने बोल दिया था। और मैंने जो है ना दाल गर्म होने के लिए रख दी है, क्योंकि डुग्गू जैसे एक बजे तक मेरा लंच बन जाता है और डुग्गू आता है वन ट्वेंटी या वन ट्वेंटी फाइव, कभी कभी डेढ़ भी बज जाता है। तो दाल जो है ना इतना ठंडी हो जाती है, तो जब वो आता है तो मैं उसके लिए दोबारा से गर्म कर देती हूँ। और यहाँ पर उसके लिए जो है ना मैं खाना लगा रही हूँ। तो डुग्गू जो है ना दाल चावल जैसे होते हैं तो वो बाउल में ही खाता है, क्योंकि वो मिक्स करके दे देती हूँ। मैं भी उसे जो है ना मिक्स करके खाना नहीं आता खुद से। तो मैंने एक बाउल में चावल कर दिए हैं, उसी में मैंने कासी फल और दाल डाल दी थी, साथ ही थोड़ा सा घी। तो ये उसका लंच हो गया था। और फिर जो है ना अभी मैं आ गई थी किचन में।
जो भी मतलब खाना बचा हुआ था ना उसको ट्रांसफ़र करने के लिए जिस जिस बर्तन में मुझे ट्रांसफ़र करना है ना मैं उसमें उसको ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो जो भी बर्तन थे वो मैंने रख दिए थे सिंक में धुलने के लिए और उससे पहले जो है ना मैं जो सुबह के धुले हुए बर्तन थे आ, उनको अब लगाऊँगी कैबिनेट में। और जब तक मतलब बर्तन प्रॉपर नहीं सूखते ना तो मैं उनको कैबिनेट में नहीं लगाती हूँ, क्योंकि एक तो बर्तन पर जो है ना स्पॉट आ जाते हैं पानी के और दूसरा फिर कैबिनेट में गीले बर्तन रखना ना अच्छा भी नहीं होता है। तो मैं हमेशा जो है ना बर्तनों को अच्छे से सूखने देती हूँ और वो किसी दिन जैसे नहीं सूखते हैं तो मैं उनको कुछ देर के लिए बाहर भी रख देती हूँ। जैसे धूप वगैरह निकली हुई हो तो वो अच्छे से सूख जाते हैं। और बस यहाँ पर जो है ना मैंने सारे बर्तन लगाए और फिर मैंने किचन वगैरह अच्छे से जो है क्लीन कर दी थी।
एवरीवन, तो अभी जो है ना दोपहर के दो बजने वाले हैं, बजे नहीं हैं। और डुग्गू तो आ ही चुका है स्कूल से, उसको मैंने खाना दे दिया, वो खाना खा रहा है। किचन वगैरह मैं क्लीन करके आ गई हूँ। और डुग्गू को जो है ना खाना खाने में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो इसलिए वो अभी तक खा रहा है। और थोड़ी देर में बस खाना खाकर वो भी आ जाएगा। और अभी मैं आई हूँ यहाँ बेडरूम में थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए। और आजकल ना पता नहीं क्यों मेरी आंखें ना बड़ी दुखी दुखी और थकी थकी सी रहती हैं, तो इस टाइम जो ना मैं थोड़ा सा रेस्ट कर लेती हूँ। और अभी जो है ना मेरी जो ये फिंगर है ना ये वाली, इसमें इतनी ज़ोर से चोट लगी है ना कि इसका ये जो नेल है ना यहाँ से ये पूरा ब्लू हो गया है। हुआ क्या, डुग्गू जैसे स्कूल से आया ना तो उसकी यूनिफॉर्म वगैरह निकलवा कर मैं जो मेरा लॉन्ड्री बैग है ना उसमें डाल देती हूँ। तो लॉन्ड्री बैग रखा हुआ है बाथरूम में, जो सेकंड वाला बाथरूम है मतलब कॉमन, क्योंकि वो ज़्यादा यूज़ नहीं होता, जो हमारा ये बेडरूम वाला बाथरूम है ना ये ज़्यादा यूज़ होता है। तो मैं उसमें रखने जा रही थी और जैसे ही मैं रख कर आई कपड़े और गेट को लॉक करने लगी ना तो पता नहीं कैसे हुआ, और जैसे ही मैंने हैंडल पकड़ के गेट लॉक किया ना तो मेरी उंगली गेट में जो है ना दब गई। और इतनी ज़ोर से दबी थी ना कि मतलब ये समझिए एक एक से दो मिनट तक तो मतलब मुझे आ, इतना पेन हो रहा था ना कि मैं फर्श पर ही बैठ गई वहीं पर <laughs> जहाँ गेट में ये दबी थी। और अभी भी जो है ना इसमें इतनी मतलब ये जो इतनी फिंगर है ना इसमें बहुत पेन हो रहा है, ब्लू हो चुका है नेल्स। तो अब आप समझ सकते हैं, यानी ब्लू होने का मतलब ये है कि जो ब्लड है ना वो जम चुका है। तो आज ना यहाँ बहुत गर्मी है, बहुत इतनी गर्मी कि मतलब आप ये समझ लीजिए शायद पंद्रह दिन बाद जो है ना मुझे खाना बनाते हुए आज पसीने छूटे हैं, नहीं तो मतलब वेदर इतना अच्छा हो रखा था, डेली बारिश होती थी यहाँ पर।
बट अब जो है ना दो तीन दिन हो गए बारिश बिल्कुल नहीं हो रही है और आज बहुत गर्मी थी, मतलब खाना बनाने में पसीने छूट गए।
तो थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद जो है ना फिर से हमारी जो हाउस वाइफ हैं उनकी ड्यूटी स्टार्ट हो जाती है। तो शाम का टाइम हो गया था, अराउंड फाइव ओ क्लॉक ही हो गए थे। तो मैं आ गई थी किचन में, डुग्गू को दूध देना है और अपने लिए चाय बनानी है। तो मुझे ना एक कमेंट आया था कि दीदी आप दो कप चाय किसके लिए बनाती हो? तो गाइज़ एक कप चाय मेरी होती है और एक कप होती है मेरे हस्बैंड की। वो इतने बिज़ी रहते हैं ना कि मतलब उनको जो है ना एक उनका अलग ही रूम है। मैंने शायद वो रूम कभी आपको दिखाया भी नहीं है क्योंकि वो अलाउ ही नहीं करते हैं। तो उनको चाय वगैरह जो है ना मैं वहीं पर देकर आती हूँ क्योंकि उनकी उस टाइम पर मीटिंग वगैरह होती है या उनकी क्लासेस वगैरह होती हैं। तो आजकल जो है ना वो काफ़ी बिज़ी रहते हैं। सिर्फ सैटरडे संडे भी जो है ना, सिर्फ नहीं, आजकल तो वो सैटरडे संडे भी बहुत बिज़ी रहते हैं। पहले तो हम सब सैटरडे संडे बैठकर खाना खा भी लेते थे, बट अब वो भी नहीं होता क्योंकि उनकी क्लासेस वगैरह होती हैं। तो जो दो कप चाय ना मैं इसलिए मतलब अपने और अपने हस्बैंड के लिए बनाती हूँ। तो यहाँ पर ना फिर चाय वगैरह हो गई थी और कपड़े वगैरह मैंने फ़ोल्ड करके रख दिए थे जो भी सुबह के धुले हुए थे। और उसके बाद जो है टाइम आता है दीपक जलाने का। तो मैं जब दीपक जलाने आई तो देखा मंदिर में जो आ, मंदिर का घी है ना वो ख़त्म हो गया है। तो मैं फिर से जो है किचन में घी लेने चली गई थी और यहाँ पर मैं अपनी जो है शाम की दिया बाती कर लूँगी। और दिया बाती करने के बाद जो है फिर से मेरी ड्यूटी स्टार्ट हो जाएगी किचन की। तो अभी देखिए बाहर जो है ना मतलब अंधेरा सा होने लगा था और अब ना थोड़ा छोटा सा दिन होने भी लगा है, ज़्यादा तो नहीं बट थोड़ा मतलब पाँच दस मिनट का डिफरेंस आप जो है समझ सकते हैं, वो होने लगा है। तो जो धनिया मैंने रखा था ना धूप में वो अच्छे से सूख गया था, तो मैं उसको उठा कर ले आई हूँ। और इस टाइम जो है ना थोड़े से बादल हो रहे थे एक साइड, तो मैं वही देख रही थी बाहर खड़े होकर। धनिया मैंने लाकर अंदर रखा और फिर डिनर की तैयारी की सोचने लगी कि आज क्या बनेगा। फ्रिज में देखा तो एक बैंगन था जिसको मैं लाई थी भरता बनाने के लिए, बट भरता खाने का जो है ना बिल्कुल मन नहीं था मेरा क्योंकि अभी खाया था। तो फिर मैंने सोचा चलो आज ना बैंगन टमाटर आलू की सब्ज़ी बना लेती हूँ, बहुत टाइम हो गया है मुझे बैंगन आलू की सब्ज़ी खाए हुए। तो उसी के लिए मैंने सारी सब्जियाँ वगैरह निकाल कर रखी और फिर जो है ना मैंने सोचा क्योंकि अभी टाइम था डिनर के लिए कि पहले जो है ना मैं धनिया पीस लेती हूँ, क्योंकि धनिया जो है ना बिल्कुल ख़त्म हो चुका था और बैंगन मुझे जो है ना सब्जियों में धनिया बहुत अच्छा लगता है। तो मैं धनिया जो है ना अपने इस ग्राइंडर में ही पीस रही थी, काफ़ी अच्छे से जो है ना इसमें पिस गया था। स्टार्टिंग में जो है ना मैंने कुछ ज़्यादा डाल दिया था तो इस वजह से जो है ना इसको बार बार हिलाना पड़ रहा था, बट सेकंड टाइम मैंने थोड़ा थोड़ा करके डाला ना तो ये इजीली जो है इसमें आराम से पिस गया था और जैसा मिक्सी में पिसता है ना वैसा ही हुआ था।
तो मैंने सोचा क्या मिक्सी निकालूँ, मैं इसी में पीस के देखती हूँ। और जब पीसा तो मुझे मतलब ये अच्छा लगा, क्योंकि धनिया भी जो है ना अच्छे से सूखा हुआ था धूप में, तो काफ़ी इजीली वो पिस गया था। धनिया निकाल कर मैंने अभी एक बाउल में रख दिया था, क्योंकि अभी जो है ना वो गर्म है तो उसको थोड़ी देर जो है ना मैं हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। ज़्यादा देर तो नहीं, क्योंकि ज़्यादा देर छोड़ेंगे तो उसकी जो फ्रेगरेंस है ना वो सारी उड़ जाती है। और फिर मैंने सब्जी वगैरह कट की, सब्जी में तड़का वगैरह सब लगाया और फिर जो है ना मैंने रोटियां बनानी स्टार्ट कर दी थी। आज जो है ना डुग्गू भी थोड़ा मतलब खेल कर नीचे से लेट आया था, तो रोटियां यहाँ पर बनकर सारी रेडी हो गई थी। उसके बाद जो है ना मैंने डुग्गू को बोला कि चलो डिनर कर लेते हैं। और यहाँ पर जो है ना मैं अपने और डुग्गू दोनों के लिए ही सैलेड कट कर रही थी। उसके बाद हम सब जो है ना, मतलब हम सब क्या डुग्गू और मैं ही हैं, हम दोनों करेंगे डिनर। हिमांशु अपने चाय के साथ ही कुछ ना कुछ खा लेते हैं, तो वो डिनर ना रेयरली करते हैं और खाते भी हैं तो वही या तो हाफ रोटी या एक दो बाइट ले लेते हैं। तो इस तरह का जो है ना मेरा ये रूटीन रहता है।
देखिए यहाँ पर बज गए हैं साढ़े आठ, साढ़े आठ से जो है ना दो तीन मिनट ऊपर हो गई हैं। तो अभी जो है ना मेरे किचन का सारा काम हो गया है, सारी किचन देखिए नीट एंड क्लीन हो गई है। बस आ, कुछ काम बचते हैं मेरे रात के, जैसे कि मुझे आ, दूध वाला वो जो मेरा बैग है वो बाहर हैंग करना है, साथ ही जो है ना मुझे नट्स भिगोने होते हैं। तो नट्स भी ना देखिए ख़त्म हो गए, इनको भी रिफ़िल करूँगी। काजू वाला तो बिल्कुल ही ख़त्म है। और ये बादाम और जो अखरोट है ना वो मैं भिगोती हूँ। आज जो है ना साथ में हिमांशु के लिए मैं जीरा वाटर भी बनाऊंगी, तो उसके लिए मैं जीरे वाला अपना बॉक्स निकाल लेती हूँ। तो ये सुबह में ना वो पी लेंगे।
तो अब मैंने जो है ना जीरा भी भिगा कर छोड़ दिया था, थोड़ा कम लगा तो मैंने थोड़ी सा जीरा और डाला। यहाँ पर नट्स वगैरह भी जो है भिगो कर छोड़ दूँगी मैं। तो मेरी किचन का जो है ना ये सबसे आखिरी काम होता है जो मुझे करना होता है, ये भी भिगा कर छोड़ दूँगी। और फिर मैं जो है दूध के लिए जो बैग वगैरह है ना वो बाहर जो मेन गेट है ना वहाँ हैंग करके आ जाती हूँ। ये डेली का ही मेरा काम रहता है और अब तो मतलब ये हैबिट बन गई है मुझे, जैसे ही काम ख़त्म होता है ना तो मुझे जो है ना बैग हैंग करने का खुद से याद आ जाता है। और अभी जो है ना मैं आपको अपने घर के बाहर का व्यू दिखाती हूँ। किसी ने ना मुझे कमेंट किया था कि दीदी अपने एंट्रेंस का व्यू दिखाइए, तो कुछ एंट्रेंस जो है ना मेरा इस तरह का है। यहाँ पर मैंने ये जो कठपुतली है ना वो हैंग कर रखी है, साथ ही ये मेरे डीआईवाई हैं दो, ये मैंने हैंग किया हुआ है। और ये गुड वाइब्स का जो है ये भी मैंने डीआईवाई किया था, ये लगा रखा है। तो कुछ इस तरह से जो है ना मेरा एंट्रेंस दिखाई देता है। तो चलिए अब चलते हैं अंदर, क्योंकि अभी थोड़े बहुत जो काम है ना वो ख़त्म करूँगी, मतलब घर को जो थोड़ा बहुत सेट करना होता है नाइट के टाइम पर वो। और सबसे एंड में बस अब मैं आ गई हूँ बेडरूम में। डुग्गू को ब्रश वगैरह जो है करने के लिए बोल दिया था, उसने अपना सारा नाइट टाइम का रूटीन कर लिया है। मैं आ गई हूँ और अब यहाँ पर मैं ब्रश वगैरह करूँगी और पानी से जो है ना थोड़ा फेस वॉश वगैरह कर लूँगी। और बस ये जो है ना यहाँ पर मेरे जो रूटीन है ना वो दोपहर से लेके रात तक का वो यहाँ जाकर ख़त्म होता है। और फेस वॉश करने के बाद मैं जो है थोड़ा बहुत स्किन केयर करती हूँ और बस उसके बाद मैं जो है ना सोने चली जाती हूँ। तो यहाँ पर मैं आ गई थी और क्लचर वगैरह मैंने निकाल दिया था, क्योंकि सोते हुए क्लचर तो नहीं लगाया जाता है। बस चोटी बनी हुई है, ऐसे ही सो जाऊंगी। और फिर मैं थोड़ा बहुत जो है ना सोने से पहले पानी ज़रूर पीती हूँ, क्योंकि प्यास बहुत लगती है। और उसके बाद मैं सीधा जाऊंगी बेड पर।
गाइज़ अभी जो है ना रात के साढ़े नौ बजने वाले हैं और मेरे जो भी काम है मतलब सोने की तैयारी है ना वो हो गई है। मैंने अपना स्किन केयर वगैरह सब कर लिया है। साथ ही डुग्गू को भी जो है ना उसने जो अपना ब्रश वगैरह करना होता है वो भी कर लिया। अब मैं उसको सुलाने जाऊंगी। तो आज का जो व्लॉग था ना वो मैंने आपके साथ अपना afternoon to night routine share किया। आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।